सेनिक नामम्किन होता है तभी तो इस कोरोना काल में जब डॉक्टरों और भारत के सैनिकों को देश के भूतपूर्व सैनिकों ने इस वाइरस से जूचते देखा तो उन से रहा नहीं गया और उन्होंने डॉक्टरों की सेवा करने का बीड़ा अपने कंधों पर ले लिया देश के इंभूतपूर्व सैनिकों द्वारा प्रबंधित MotherPod Innovations Private Limited अपनी तरह का पहला Shared Mobility Solutions Provider है जिसने बेंगलूरू में अपने सैनिक for Doctors इनिशेटिव को लॉंच किया है सैनिक for Doctors नाम से शुरू की गई ये सेवा पूरी तरह से COVID-19 स्वास्थ कर्मियों के लिए समर्पित है जिसका शुभारम बेंगलूरू Medical College and Research Institute में किया गया सुभिता की बात करें तो मुंबई, बेंगलूरू, दिल्ली और हिद्राबाद के सभी स्वास्थ सेवा संस्थान MotherPod के साथ भागिदारी कर्देश की रक्षा करने वाले सेवा निवरित दिगजों की तरफ से संचालत वाहनों में अपने डॉक्टर्स और अनिस्वास्थ कर्वियों को सुरक्षित तरीके से अस्पताल लाने और वापस घर पहुँचाने के लिए इस सेवा का लाब उठा सकते हैं मदरपॉर्ट का दावा है कि अपने इस मुहिम के साथ वो पूरी हिफाज़त, सुरक्षित और बिल्कुल स्वच्छ तरीके से मोबिलिटी सोल्यूशन्स उपलब्द कराता है साथ ही स्वास्थ कर्मियों के साथ आवा गमन की भी सुविधा प्रदान करता है देश सेवा में खुद को ततपर तयार रखने वाले ये भूतपूर सेलेक सुनिशित करेंगे कि देश के स्वास्थ कर्मी, निजी सेहत की चिंतक के बिना या फिर मन में किसी तरह के भय के बिना अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर पाएंगे मदर पॉर्ट सोशल डिस्टेंसिंग के नियमो और सुरक्षप संबंधी प्रोटोकॉल का सक्ती से पालन करने का दावा करते हैं क्यूंकि एक पर की यत्रा में वाहन में सवार होने वाले यात्रियों के लिए ज्यादा से ज्यादा संख्या दो ही निर्धारित की गई है और अधिक संख्या में सैनिकों को अपने साथ जोड़ेगा और बड़ी संख्या में इनसेवा निर्धा सैनिकों को अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए अनुकूल माहौल उपलब्द करवाएगा बतादे कंपनी ने अगले तीन साल में एक लाख भूद पूर्व सैनिकों को नए सिरे से कुशल बनाने और फिर से उन्हें रोजगार उपलब्द कराने के लिए योजना बनाई है मदरबॉड के पास एक अत्यादूनिक नियंत्रन कक्ष भी है साथी सैनिकों के तरफ से प्रबंदित हेल्प लाइन नंबर का भी संचालन करता है तो कुछ इस तरह से मदरबॉड के जर ये देश के पूर्व सैनिक देश के कुरोना वारियोस की रक्षा करने के प्रती एच्छुप देखे जा रहे है